हलो दोस्तों मैं हूँ सुश्मा और आज मैं आपको आम खाने के कुछ सुने अंसुने फाइदों के बारे में बताऊंगी फलो का राजा आम शाहिदी किसे को ना पसंद हो गर्मिया अपने साथ आम का सीजन लेके आती है आम कई तरके होते हैं स्वाद में, आकार में, हापूस, रतनागिरी, नीलम, तोतापरी, बादाम ये कुछ आम की प्रजातिया है आम कच्चा और पक्का दोनों रूप में खाया जाता है आम में amino acid, vitamin A, C, E, calcium, iron, magnesium, potassium और भी कई तरह के enzyme में भरपूर मात्रा में पाये जाते है क्या आप जानते हैं, आम खाने से आप cancer जैसे बड़ी और गंवीर बिमारी से बस सकते है आम में polyphenols होते हैं, जो अलग-अलग तरीके cancer से हमें बचाते है आम में fiber और enzyme भरपूर मात्रा में होता है, जिससे आपका खाना अच्छे तरीके से digest हो जाता है आपको बता दे कि आप gastro-indistinal disorder से भी बचाता है, जो आपकी पाचन शक्ति को मजबूत करता है आम में vitamin A होता है, जो आपकी body को बहुत सारी energy देता है, जिससे आप active बने रहते हैं और आपको weakness भी नहीं होती इसमें कुछ ऐसी भी तत्व मौजूद होते हैं, जो cholesterol को कम करते है आपके season में अगर आप इसका semit 7 करते हैं, तो आपके चहरे पे चमक आती है इसके pulp में vitamin A भरपूर होता है, इसलिए इस pulp को अगर आप face pack की तरह भी इस्तमाल करते हैं, तो आपके चहरे से pimples और acne दूर हो जाएंगे आम खाने से आखों की रोशनी तेज होती है, और आखों की बिमारी जैसे night blindness और day blindness से बचा जा सकता है अगर आखों में सुखाफन मैसुस हो, तो आप आम का सेवन शुरू करते हैं यह बात बहुत ही कम लोग जानते हैं कि आम का सेवन आपके दिमाग तक glutamic acid और gaba acid पहुचाते हैं, जिससे आपकी memory बढ़ती है यही नहीं, इसके सेवन से आपका दिमाग ज्यादा sharp और alert भी बनता है आख में मौजद vitamin A और E dandruff की समस्या को दूर करता है, इससे बालों में चमक बनी रहती है, यह scalp में blood circulation को सही रखता है गर्मियों की मौसम में कच्छे आम को उबाल कर उसका शर्बत बना के पीने से आप लू से बचे रहेंगे इसी के साथ आम के फाइदों पे बना हमारा special वीडियो यही पे समाप्त होता है इसी तरह के और देसिर उसके जानने के लिए हमारे चैनल इमाम दस्ता को अभी सब्सक्राइब कीजे और हमारे इस वीडियो को अपने family और friends के साथ शेर करना ना भूलिए इमाम दस्ता चैनल का मकसद है बड़ी से बड़ी बिमारी को दूर भगाना और छोटी से छोटी बिमारी को पास ना आने देना पुरी दुनिया में आलू बुखारा के 2000 से ज़्यादा किसमें पाये जाती है इसमें फरपूर मात्रा में पोशक तत्व होते हैं साथी इसमें विटामिन क, A, C और फाइपर्स फरपूर मात्रा में पाये जाता है